हेलो दोस्तों, welcome back free Circuit Lab में आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे इस चीज़ के बारे में। यह है एक लोड सेल, ये वेट को मेजर कर सकता है। कोई भी आपके पास वेइंग स्केल होगा यानी वेट मशीन होगा, उसके अंदर इस तरह की एक ना एक लोड सेल लगा होगा। तो इस लोड सेल को हम लोग आज इंटरफेस करना सीखेंगे इसका Amplifier बोर्ड और इस Arduino के साथ। तो यहाँ पर दो पावर की पिन रहती है, इनमें हम लोग पावर इनपुट करते हैं और इन दो पिन से हमारा जो है वोल्टेज आउटपुट होता है, जो सेंस किया हुआ वोल्टेज होता है, ये जैसे जैसे बेंड होगा इनमें वोल्टेज की वैसे ही चेंज आती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग रेड में पावर दे देंगे और ब्लैक में ग्राउंड दे देंगे। तो ये मैंने कनेक्शन कर दिया पावर का। अब यहाँ पर हम लोग आउटपुट वोल्टेज चेक करेंगे कि कितना वोल्टेज यहाँ से आउटपुट हो रही है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा वोल्टेज आउटपुट आ रहा है। इसके अंदर जब मैं फोर्स देता हूँ तो ये वोल्टेज जो है चेंज हो रहा है। देखिए इस चेंज को हम लोग एम्पलीफाई करके मापेंगे तो यहाँ पर हमें लोड का पता लगेगा कि इसके अंदर कितना लोड पड़ा था। तो क्योंकि ये चेंज बहुत ही ज़्यादा स्मॉल है तो Arduino की जो एडीसी है वो इसको डायरेक्ट नहीं माप पाएगा। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा रिजोल्यूशन चाहिए और इस सिग्नल को एम्पलीफाई भी करना चाहिए। तो इसलिए काम में आता है ये लोड सेल Amplifier बोर्ड। तो इस बोर्ड को बोलते हैं HX711 amplifier board. ये इस लोड सेल के लिए बायस वोल्टेज प्रोवाइड करता है ई प्लस और ई माइनस में, और ए प्लस ए माइनस में इनपुट लेता है। मतलब इस आउटपुट से जो आएगा वो इनपुट इसमें जाता है। और यहाँ पर और एक इनपुट चैनल है बी प्लस बी माइनस, हमें इसका ज़रूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि एक ही लोड सेल हम लोग यूज कर रहे हैं इसलिए। अगर दो यूज करते तो यहाँ पर दो लगाना पड़ता, बी प्लस बी माइनस में और एक लगाना पड़ता। दोस्तों ये रहा इस बोर्ड का डाटा शीट। इसमें क्या लिखा जा रहा है देखिए, 24 bit analog to digital converter for weight scales. Okay, तो ये एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर है। इसके साथ साथ इसके अंदर एक प्रोग्रामेबल गेन Amplifier है। ये देखिए प्रोग्रामेबल गेन Amplifier क्या करता है, इसको इसको गेन देता है, मतलब इसका जो सिग्नल है उसको एम्पलीफाई करता है 128 गुना या 64 गुना या फिर 32 गुना ये बी चैनल में। यहाँ पर है इसका इंटरनल सर्किट। इसके अंदर क्या क्या है देखिए, यहाँ पर इनपुट ए और इनपुट बी दो इनपुट है। इस दो इनपुट को मल्टीप्लेक्स किया जा रहा है इनपुट मार्क्स इस ब्लॉक के द्वारा। यहाँ पर क्या हो रहा है, बेसिकली ये मार्क्स क्या करता है, सिलेक्ट करता है कौन सी इनपुट को मापना है ये ब्लॉक। उसके बाद ये ब्लॉक जो है ये प्रोग्रामेबल गेन Amplifier है, ये इसको एक गेन देता है, मतलब एम्पलीफाई करता है। उसके बाद ये 24 बिट की एक एडीसी में जाता है, ये सिग्मा डेल्टा एडीसी है। उसके बाद दोस्तों ये डिजिटल इंटरफेस में इसको एडीसी का जो डाटा है, मतलब डिजिटल डाटा, उसको जीरो वन के फॉर्म में यहाँ पर आउटपुट किया जाता है। और इसके साथ साथ यहाँ पर ऑसिलेटर यानी क्लॉक की कंट्रोल है, इसके अंदर इंटरनल क्लॉक भी है और एक्सटर्नल भी लगाया जा सकता है। इस बोर्ड में बेसिकली कोई एक्सटर्नल क्लॉक हमें देखने को नहीं मिलता है, यानी क्रिस्टल। तो यहाँ पर समझ सकते हैं कि ये इंटरनल क्लॉक से ही चल रहा है। उसके बाद यहाँ पर बैंड गैप रेफरेंस एक है, ये है बेसिकली एक फिक्स्ड वोल्टेज रेफरेंस इस बोर्ड के अंदर। आप लोग इसको 2.7 वोल्ट से 5.5 वोल्ट सप्लाई में इसको काम में ले सकते हैं, लेकिन इसका इंटरनल फंक्शंस चलने के लिए ये खुद एक स्टेबल वोल्टेज बनाता है। उस सप्लाई वोल्टेज से 1.5 वोल्ट जैसा कुछ एक वोल्टेज बनाता है, वो ये ब्लॉक है।
एनीवे, उसके बाद यहाँ पर ऊपर में एक ट्रांजिस्टर है। ये ट्रांजिस्टर भी सप्लाई से एक एनालॉग ए जनरेट करता है, इसलिए ये ट्रांजिस्टर है, इसका फीडबैक भी है। तो यहाँ पर ये ये ट्रांजिस्टर यहाँ पर लगा हुआ है, देखिए। तो ये ट्रांजिस्टर में ये ऐसे बेस में वोल्टेज देता है ताकि यहाँ पर जो ए वी डी पिन है इसमें बहुत ही स्टेबल एक वोल्टेज बने, क्योंकि एनालॉग चीज़ जो है वो वोल्टेज के ऊपर बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है। लेकिन डी वी डी डी जो सप्लाई है ये ये खुद रेगुलेट नहीं करता, ये आप जो रेगुलेटर वोल्टेज देते हैं उसी को ये ले लेता है। उसके बाद दोस्तों नीचे में आपको मिलता है इसका पिन आउट, ये है इसका पिन आउट डायग्राम। और दोस्तों यहाँ पर पिन के बारे में इंफॉर्मेशन है काफ़ी सारा। यहाँ पर कुछ इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक्स का चार्ट है, इसको आप लोग डाउनलोड करेंगे तो आप पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ टाइमिंग डायग्राम वगैरह है और यहाँ पर है इसका सर्किट जो यहाँ पर बना हुआ है। तो भाई चलिए इसके साथ अब हम लोग कनेक्शन करेंगे। तो भैया यहाँ पर कनेक्शन हमारा हो गया। इस Load Cell का जो रेड ब्लैक है उसको मैंने लगाया ई प्लस ई माइनस में, और जो ग्रीन और वाइट है उसको लगाया ए माइनस ए प्लस में। और यहाँ पर जो है वी डी डी ग्राउंड ये दे दिया मैंने फाइव वोल्ट और ग्राउंड से, और जो क्लॉक और डाटा है उसको मैंने लगाया यहाँ पर डी फोर और डी फाइव में। तो चलिए इसको अब हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे और देखते हैं ये सीरियल मॉनिटर में हमारा लोड का पता देता है कि नहीं। अब दोस्तों आपको क्या करना है, एक इस तरह की लकड़ी का बेस लेना है, उसके अंदर दो छेद करना है, यहाँ पर दो स्पेसर यहाँ पर लगाना है। स्पेसर कोई भी हो सकता है, जस्ट इसको थोड़ा सा हाइट देने के लिए, वो क्यों बाद में बताता हूँ। उसके बाद इसको यहाँ पर फिट करना है। डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उससे इस पेज में आएंगे। इसके बाद यहाँ पर कोड में क्लिक करके डाउनलोड जिप करना है। इससे Arduino का जो लाइब्रेरी है वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। अब इस लाइब्रेरी को आप लोग यहाँ पर व्यू इन फोल्डर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अनजिप करेंगे और अनजिप करने के बाद ये जो फोल्डर बना इसके अंदर एक फोल्डर रहेगी, उसको कॉपी करना है। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गलत कर लिया, इस फोल्डर को कॉपी कर दिया। अब उस कॉपी किया हुआ फोल्डर को डालना है आपको डॉक्यूमेंट्स, फिर Arduino, फिर जाके लाइब्रेरी वाला फोल्डर के अंदर यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। अब आपको Arduino सॉफ्टवेयर को क्लोज करके फिर से रिस्टार्ट करना है। भैया थोड़ा सा आपको इंटरप्ट करता हूँ, अगर आप 2022 में ये देख रहे हैं तो इम्पोर्टेंट है। मैंने ये एक रास्पबेरी पाई पिको लगा के एक स्कोप पाई ऑसिलोस्कोप बना रहा हूँ जो फ़ोन के साथ कनेक्ट होके आपका ऑसिलोस्कोप चलाएगा। दोस्तों ये इस स्कोप पाई ऐप के साथ कनेक्ट होके इसमें ऑसिलोस्कोप की वेब फॉर्म्स दिखाता है। तो ये डिवाइस अभी भी डेवलपिंग स्टेज में है, तो आप बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं कि भाई इसका वीडियो डालो डालो, तो ये बनने में अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसका पीसीबी भी बनाना है तो और एक महीने के अंदर ये आ जाएगा। अब आपको मैं एक गिफ्ट देना चाहता हूँ, ये आप क्रिसमस गिफ्ट के तरह भी ले सकते हैं। आज 25 तारीख है दिसंबर का, तो मैं आपको ये 5 कूपन कोड दे रहा हूँ। इसके अंदर से ये जो ऐप है इसमें एक्टिवेशन कोड मिल जाएगा आपको। इस कूपन कोड में से किसी एक को यूज करेंगे तो इस ऐप का एक्टिवेशन हो जाएगी फ्री में। तो ये जो है आपका बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होगा। इसमें एक्टिवेशन होने से आपको यहाँ पर चैनल 2 मिल जाएगा और उसके साथ साथ यहाँ पर जो एड्स आता है वो भी डिसेबल हो जाएगी। तो चलिए आप आगे बढ़ते हैं।
भैया ये रहा मेरा सेटअप। दोस्तों इसके नीचे स्पेसर्स मैंने इसलिए लगाया कि स्पेसर लगाने से ये ऊपर नीचे बेंड हो पाएगी, नहीं तो ये इसके ऊपर टच हो जाएगी और ये वेट को मेजर नहीं कर पाएगा। एनीवे तो चलिए ये मेरा सेटअप पूरा रेडी है। यहाँ पर एक एक्चुअल वेइंग मशीन है, तो यहाँ पर हम लोग कैलिब्रेशन करेंगे। तो अब हम लोग फाइल में जाएंगे, एग्जाम्पल्स में जाएंगे, फिर जाके यहाँ पर जो है ये है आपका HX711 ADC ये वाला लाइब्रेरी के अंदर ये कैलिब्रेशन वाली कोड को हम लोग Arduino में पुट करेंगे। उससे पहले यहाँ पर कोड में आप कनेक्शन को देख लीजिए। यहाँ पर फोर फाइव रहेगा, आपको ये चेंज करके फाइव फोर करना है अगर मेरे तरह कनेक्शन किया। बेसिकली यहाँ पर आपने जहाँ पर डाटा को लगाया उस पिन का नाम लिखना है, जहाँ पर क्लॉक को लगाया उस पिन का नाम यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है और ये जब अपलोडिंग होगा फिर जाके डन अपलोडिंग आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पर आपको टूल्स में जाके सीरियल मॉनिटर ओपन करना है। ये रहा सीरियल मॉनिटर, यहाँ पर क्या दिखा रहा है, स्टार्टिंग। अब ये क्या बोल रहा है, यहाँ पर कैलिब्रेशन हो गया, यहाँ पर टी सेंड करने को बोल रहा है यानी टेयर। तो अब हम लोग यहाँ पर टी लिख के एंटर दबा देंगे। अब देखिए टेयर कंप्लीट हो गया है। अब ये एक नॉन मास इसके अंदर डालने को बोल रहा है, मतलब ये नॉन वेट, उसके बाद उसका कितना वेट है वो डालने को बोल रहा है। तो मैं यहाँ पर इस बैटरी को यूज करने वाला हूँ, इसका वेट देख लेते हैं। सो ये है 16 ग्राम का। ओके, तो इसको इसके ऊपर डाल देते हैं। अब हम लोग यहाँ पर 16 लिख देंगे, ऊपर में यहाँ पर 16 लिख के एंटर कर देंगे। ये देखिए नॉन मास 16 आ गया। अब ये कैलिब्रेशन हो चुका है। अब ये बोल रहा है कि कैलिब्रेशन को ई पी रोम में सेव करूँ या नहीं, तो ये सेव करने को बोल रहा है। तो मैं जब भी Arduino को रिस्टार्ट करूँगा तो ये वहाँ से इसको मतलब रिट्राइव कर लेगा। तो इसको मैं वाई दे देता हूँ, मतलब ये ई पी रोम में इसको सेव कर लेगा। तो आप देखिए ये हमेशा इसका वेट का वजन ये बताता रहता है। तो यहाँ पर इस वेट को हटा के अगर मैं दूसरा कोई वेट डालूँ तो क्या होता है देख लेते हैं। तो इस वेट को हटा दिया, अब यहाँ पर जीरो पॉइंट समथिंग आ रहा है। सो यहाँ पर मैं इस पेन ड्राइव को देता हूँ। अब देखते हैं ये क्या बता रहा है, सेवन ग्राम बता रहा है, सेवन पॉइंट सिक्स एट इस तरह की कुछ बता रहा है। तो इसका एक्चुअल वजन देख लेते हैं। ये देखिए सेवन पॉइंट फाइव है। अब दूसरा एक और चीज़ देखते हैं, और एक थोड़ा सा भारी चीज़, जैसे मान लीजिए ये टॉर्च लाइट हो गया, इसका वजन है यहाँ पर sixty two point three gram. So इसके ऊपर इसको देते हैं। अब देखिए यहाँ पर सिक्सटी वन पॉइंट समथिंग आ रहा है। तो इस तरीके से आप लोग एक लोड सेल को यूज कर सकते हैं एक वजन के तरह। तो भैया ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में बताएं। अगर वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।